अपिसोड और आज इस वक्त मैं मौजूद हूँ तिर्शिंग वैली में और अब मैं ये फिलहाल ये डिसाइड नहीं कर पा रहा कि मैं व्यूपॉइंट पर जाओं ग्लेशियर राली साइट पर नागा परपत की या रूपाल फेस की तरफ से बेस कैम की तरफ जाओं अभी हम आपको सफर दिखाते हैं गोरी कोट से तिर्शिंग विली जाते हैं हमें हाड़ल ये गहनटा लगता है गोरी कोट से सड़क ओवराल बहुत अच्छी है पीच में खराप पैचिज भी आवियसली आते हैं लेकिन अवराल अच्छी है अभी इस वक्त हम यहां से हम तक आप यहां से भी उपर जा सकते हैं पहले तो आपको दिखाता हूं सफर और फिर तिर्शिंग से देखते हैं व्यूपॉइंट और उसके बाद हम तैसला करते हैं कि हमने एरूपल जाना है या नहीं जाना हमारे साथ रहेगा अस्तोर शहर से रूपल विलिज से अफासला तक गरीबर 38 km है और यहां जाने में दो घंटे का वक्त लगता है प्रूपल विलिज जाने के लिए आप गोरिकोड के ब्रीज से राइट होंगे दिल्ले जील जाने के लिए भी यही राफ्ता इस्तमाल होता है जो रट्टू के कट सक सेम रहता है रट्टू कट के बाद चॉरट गाउं आता है और सड़क एकदम से बेहतरीन हो जाती है चॉरट गाउं बहुत ही खुबसूरत है कर दो दो जाता है अस्तोर शहर से रूपल विलिज का फासला तक्रीबर 38 किलोमीटर है और यहां जाने में दो गंटे लगते हैं गोरी कोर्ड से ब्रिज के बाद आप सीधे हाथवली सड़क पर टन लेंगे इस मकसद के लिए वहां बोर्ड भी लगा हुआ है अस्तोर शहर से कर आप जीप लें तो यह तक्रीबर 12-14,000 रुपे लेगी जबकि सारे अरिया में आपको मुनासिब होटल मिलते रहते हैं जिनका कराया 2000 से शुरू होता है चौरट वेलिज के बाद अब हम तरिशिंग की तरफ सफर कर रहे हैं जबकि सड़क ओवराल ठीक ही चल रही है एक मुकामी ने बताया था कि तरिशिंग वेलिज तक सड़क ऐसी ही है जबकि तरिशिंग के बाद से रूपल का रास्ता बहुत खराब है कर दो है चॉरिट से रूपल आने में वो मिश्किल 20 मिनिट लगते हैं इस सारा रास्ता ही बहुत खुम्सूरत था तिर्शिंग विली से अब हम रूपल की तरफ निकलेंगे यहां महुशने में में तकरीबन 40-50 मिनिट लगेंगे अगर हम चाहें तो तिर्शिंग विली से भी नांगा परबत का दिदार कर सकते हैं तिर्शिंग विली का जैसे ही सफर शुरू किया तो एकदम से सर्फप्राइज मिला सड़क नहायत खराब हो गई मगर हम लोग अल्ला का नाम लेकर चलते रहे क्योंकि हमेशा की तरह मैं अपने प्लाइज से एक घंटा लेट था खराब चरहांचें चड़ने के बाद मिदानी अलाका शुरू हुआ तो कुछ सकून मिला लेकिं सड़क बहुत ही खराब थी और हम लोग कई दफ़ा की चड़ में फसे कर लेकिं से घंटा बहुत है अभी हम लोग रूपल पहुंच गए हैं जो तरिशिंग विलिज था वहां पर भी एक था व्यू पॉइंट ग्लेशिर का बड़ा जबर्दस नंगा परबत का लेकिन बाद साब कहा रहे हैं के नहीं जाना थे रूपल फेस जाना थे अगों बेस केम परी जाना है हला कि बेस केम जाने का मेरा नहीं ख्याल टाइम है देखते हैं जाके कोशिश करते हैं खाना भी दिंखाया वा यह मैं खाना पक वाऊंगा उतनी दिर में यह बेस केम से होएंगे एक घंटे का है इनका स्टैमना ठीक है अभी यह गाओं बड़ा प्यार है रूपल गाओं और यह वो होटल है जहां पर हम यह अब हमारा आफरी स्टाप है कौने काड़ दिया है और पैदे जफर पर चल पड़े हैं आज के सफर के लिए मैं बहुत एक्साइटिड था मगर किस्मत शायद आज साथ नहीं दे रही क्योंके नांगा परपत को मुकमल तोब पर बादलों ने ढांपा हुआ है इसी सोच में गुम मैं आहिसा आहिस्ता आगे बढ़ता चला गया वापिस आने वाले ग्रूप ने बताया कि वो लोग तीन गहंटे बेस कैम पर वेट करते नहें हैं कि कब बादल हटें और उन नांगा परपत देख सकें बेस कैम तक पैदल जाने में 40 मिनट लगते हैं और ये मुश्किल भी नहीं है मगर बादलों की मजूदा हालत देखकर और वापिस आने वारे लोगों का रिव्यू सुनकर मैंने वापसी की राह टेली जिबके बाद आगे निकल गया अमर भाई को हम लोग नीचे ही छोड़ रहे हैं असल में वो खुदाना नहीं चाहरे थे हम कैसे चोड़ सकते हैं बादलों की वज़ा से वो कह रहे थे नांगा परपत नहीं नजर आएगा तो मैं नहीं जा रहा अगर आप लोगों को जाना तो चले जाओ तो मैंने और एमद ने फैसला किया कि हम बेस कैम तक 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 तो जाएं जितना जा सकते हैं तो भी हम आगे हैं वो आपको नजर आ रहा होगा वो येलो और और ओर ग्रीन कलर के टेंट उमर भाई वहां पे हैं और हम लोग आगे जा रहे हैं पारकिंग अरिया के बाद एक लंबी जड़ाई आती है और इसके बाद तकरीबन तमाम ट्रैक मेदानी ही रहता है वैसे अब यहां वाश रूम और कैंटीन मुझूद नहीं है जब आप बेस कैम पहुंचें तो इससे आगे 10-15 मिनट की वाउक करके मजीद आगे लाजमी जाएं क्योंके नांगा प्रबत का असल व्यू वहीं से मिलेगा मगर बादलो ने इस खुबसूरत पहाड को घेर रखा है और अक्सर लोगों के साथ ऐसा ही होता है यह ग्लेशियर इस वक्त पिगल रहा है और इसके ओपर यह जो पत्थर पढ़े है ना इसके पिगलने की वज़ा से सिरग कर यह नीचे सारे इकठे हो गए अभी इस तरफ से वह हलक हलके पत्थर गिरें वह बड़े वाला जो भी मेरे सामने गिर रहा है मैंसे रिकॉर्ड यह नी कट सेगा लेकिन मैं सरी बात करता हूं हम लोग जब ट्रैवल करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो हम लोग फेस करते हैं प्रॉबलम वो खाने की है और यहां पर जो लड़किया हैं उन्होंने इस चीज का हाल निकाल ली है वो आइस बॉक्स में अपनी अम्मा के हाथ का खाना बना के लाए है और मैंने उनसे पूछा है किस तरह से लाए हूं कहते हैं जब बरफ खतम हो जाते थी हम नहीं बरफ बिसमें डाल देते थे तीन चार दिन से स्टेन किया है उनका खाना और यह सबसे जबरस चीज है आपका मेदा भी ठीक रहता है क्योंकि हम आदत नहीं होती है यहां पर केन फूड नहीं लेकी आया क्योंकि समान केरी करने का मसला था अधर्वाइस मैं पर केन फूड ही करता हूं ज्यादा तर यह चने की डाल है और साजची करना माशला इसमें बिल्कुल काली मिर्च भी है सबस मिर्च भी है वा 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 लेकिन सबसे बड़ी बात बला कि आ 10,000 फुट की बुलंदी है और यहां पर खाना और आम से नहीं पकता इसलिए जो चावल है वो इन्होंने पकाए हैं कुकर में और वगरते हम कह तो बिल्यानी रहे हैं लेकिन यह बनेगी कोई प्लाव टाइप को चीज बनेगी और इस चीज को लेके मैं हूँ इतना कि मैं जैसी भी होगी खा लूँगा हम लोग सुबा नाश्टा करके निकले थे और अभी छे बज गये और दस घंटे होने वाले हमारे नाश्टे को काफी स्यादा भूग लगी थी अभी बास गयर अभी गए में वह थो थोड़ा थोड़ा नजर आना शुरू हो गया मुझे हाद जी पटी साफ पटी साफ जिंदाबाद वाई लेकिन बैडला कि यह हुई है कि हमारे बादल नहीं हमें मिल सके ये बड़ा मसला हुआ है बादल ही तो मिले हैं हम वहां पर गए हैं तो मुझे रास्ते में ग्रूप मिला वो कहते हम पिछले दो गएंट से हम बैठे हुए हम किसे ट्रैकिंग करना तो और मुश्किल है मुरीज बंदा हूं मैंने फिर भी इतना चला हूं उसके बाद मेरी बस हो गई मैंने अपने बंदों को बेजा फिर भी उस तरह से नहीं किया अभी एक खाना आने लगा यह आपको मैं दिखाता हूं यह हमने एक प्लाव टाइप बनवाया है यह देखें यह एक प्लाव टाइप सीन बना है लेकिन बड़ा मज़ेका है मैंने पहले चेक कर लिया था अच्छा हम लोग अपने प्लैन से कोई देड़ घंटा लेट हो गए है जो बेस कैम था वहां से बास का कहना है कि बिल्कुल थोड़ा सा व्यू नजर आ सकती हैं लेकिन उसे आगे ना जाएं बेतर है पक डंडियां जो थोड़ी देंजरिस हैं और वैसे भी वहां पर वाश्रूम की जो फिसलिटी है वह बिल्कुल गुजारा लाइक है और वहां पर ठंड भी बहुत पड़ जाती है तो अगर आपने आना भी है तो आप यह पा पर को सकमाप लाजमी एक लाइज कीजेगा इस वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा कमेंट कीजेगा और हमें अपनी दुबाव में याद रखिएगा अस्तोर की मेरी स्रीज भी चल रही है और मिलते हैं अगले अपिसोड में अलाफिज और अगर आप एक ऐसी जील लेखना चाहते हैं जिसका पानी लफ अल्ला की शकल बना कर बहता है तो यहां क्लिक करें और अगर हजारों साल पुरानी गुजरगा शाहरा-ए-रेशम का सफर देखना चाहते हैं तो यहां क्लिक करें क्रिपन ट्रिपी मेरे साथ रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें